सवाल नंबर एक है, वह कौन सा पक्षी है जो कभी अपना पैर ज़मीन पर नहीं रखता? आपका ऑप्शन है एक, हमिंग बर्ड दो, बाज तीन, कोयल चार, हरियल पक्षी। सही जवाब है ऑप्शन चार, हरियल पक्षी। हरियल पक्षी जो एक तरह का कबूतर है, ज़मीन पर कभी पैर नहीं रखता है। आप उसे इस चित्र में देख सकते हैं। सवाल नंबर दो है, सांपों का देश किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है एक, भारत दो, अफ्रीका तीन, ब्राज़ील चार, श्रीलंका। सही जवाब है ऑप्शन तीन, ब्राज़ील। स्नेक आइलैंड एक टापू जहाँ किसी इंसान का जाना मना है। इस टापू पर हर स्क्वायर फुट पर एक जहरीला सांप मिलता है। ब्राज़ील देश के तट से करीब 25 मील दूर एक सुनसान टापू है जिसका नाम इला दा कोईमादा ग्रांडे है। स्थानीय भाषा में लोग इसको सांपों का टापू या भी कहते हैं। विश्व भर में यह स्नेक आइलैंड नाम से प्रसिद्ध है। एक प्रचलित कहानी के अनुसार आखिरी बार किसी मछुआरे ने इस टापू में जाने की हिम्मत की थी तो कुछ दिनों बाद उसकी लाश खून से सनी हुए उसकी नाव में लोगों को मिली। इस जगह का खौफ इतना है कि कोई इसके पास आना नहीं चाहता। यहाँ गोल्डन लांसहेड स्नेक का वास है जो बहुत जहरीले पिट वाइपर सांप की एक प्रजाति है। इस वजह से ब्राज़ील की सरकार ने इस टापू पर किसी के जाने को प्रतिबंधित कर दिया है। सवाल नंबर तीन है, किस देश में कभी भूकंप नहीं आता है? आपका ऑप्शन है एक, ऑस्ट्रेलिया में दो, नॉर्वे में तीन, जापान में चार, यमन में। सही जवाब है ऑप्शन एक, ऑस्ट्रेलिया में। सवाल नंबर चार है, चाँद पर पानी की खोज सबसे पहले किस देश ने की थी? आपका ऑप्शन है एक, चीन दो, अमेरिका तीन, रूस चार, भारत। सही जवाब है ऑप्शन चार, भारत। चंद्रमा पर पानी की खोज किसी और ने नहीं बल्कि भारत द्वारा चंद्रयान एक के साथ भेजे गए भारत के मून इम्पैक्ट प्रोब ने चाँद की धरती पर उतर कर पानी का पता लगाया। चंद्रयान भारत का चाँद पर खोज करने का पहला मिशन था। इस मिशन को इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन द्वारा लॉन्च किया गया था। इस मिशन में कुल तीन सौ छियासी करोड़ रुपए खर्च हुए थे। ये भारत द्वारा 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था, जिससे पता चला कि चाँद पर पानी है लेकिन जमा हुआ है और चंद्रमा की सतह में मिली हुआ है। सवाल नंबर पाँच है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? आपका ऑप्शन है एक, लखनऊ दो, आगरा तीन, लखीमपुर खीरी चार, प्रयागराज।
सही जवाब है ऑप्शन तीन, लखीमपुर खीरी। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला लखीमपुर खीरी है। यह जिला 7680 स्क्वायर किलोमीटर में बसा हुआ है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि प्रयागराज जनसंख्या में, में उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है? इसकी जनसंख्या 2011 जनगणना के अनुसार उनसठ लाख चौवन हजार है। यह जिला उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि भारत में भी प्रसिद्ध जिला है। सवाल नंबर छह है, फूलों का राजा किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है एक, कमल को, दो, गुलाब को, तीन, चमेली को, चार, सूरजमुखी को। सही जवाब है ऑप्शन दो, गुलाब को। सवाल नंबर सात है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आपका ऑप्शन है एक, बेंगलुरु, दो, गुरुग्राम, तीन, चेन्नई, चार, नई दिल्ली। सही जवाब है ऑप्शन दो, गुरुग्राम। सवाल नंबर आठ है, हवा की गति किससे मापी जाती है? आपका ऑप्शन है एक, अनिमोमीटर, दो, टैकोमीटर, तीन, बैरोमीटर, चार, भूकंप मान। सही जवाब है ऑप्शन एक, अनीमोमीटर। सवाल नंबर नौ है, किस पेड़ के नीचे सोने से आदमी मर जाता है? आपका ऑप्शन है एक, नीम, दो, पीपल, तीन, बरगद, चार, जामुन। सही जवाब है ऑप्शन एक, नीम। ये सुनकर अजीब तो लगेगा लेकिन ये बात कहीं ना कहीं सच ही है। वैसे तो ये पेड़ एक आयुर्वेद वृक्ष माना जाता है, लेकिन अगर रात में इस पेड़ के नीचे आप भी सो गए तो इसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। दरअसल ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि रात के समय नीम का पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ता है, जो इंसान के लिए बहुत ही हानिकारक गैस मानी जाती है। इसलिए लगातार कार्बन डाइऑक्साइड हवाओं में घुलने से आपका दम घुट सकता है और आखिर में ये आपकी मौत का कारण भी बन सकती है। इसलिए अगर आप नीम के पेड़ के नीचे सोते हैं तो छोड़ दीजिए। वैसे नीम के पेड़ में बहुत सारे औषधीय गुण पाए जाते हैं। सवाल नंबर दस है, राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है एक, उन्नीस अगस्त, दो, उनतीस अगस्त, तीन, उन्नीस मार्च, चार, उनतीस मार्च। सही जवाब है ऑप्शन दो, उनतीस अगस्त। उनतीस अगस्त को मनाने का कारण यह है कि इस दिन भारत के दिग्गज हॉकी प्लेयर मेजर ध्यानचंद कुशवाहा का जन्म हुआ था। उनको श्रद्धांजलि अर्पित करने के रूप में इसे आयोजित किया जाता है। सवाल नंबर ग्यारह है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? आपका ऑप्शन है एक, जाकिर हुसैन, दो, गोपाल स्वरूप पाठक, तीन, शंकर दयाल शर्मा, चार, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन।
सही जवाब है ऑप्शन चार, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। सवाल नंबर बारह है, मोहिनीअट्टम किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? आपका ऑप्शन है एक, केरल दो, गुजरात तीन, राजस्थान चार, उत्तर प्रदेश। सही जवाब है ऑप्शन एक, केरल। सवाल नंबर तेरह है, तवा को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? आपका ऑप्शन है एक, ग्रिडल दो, सीव तीन, कुबेम चार, फनल। सही जवाब है ऑप्शन एक, ग्रिडल। सवाल नंबर चौदह है, सबसे बड़ा अंडा किस पक्षी का होता है? आपका ऑप्शन है एक, मोर दो, बाज तीन, शुतुरमुर्ग चार, फाल्कन। सही जवाब है ऑप्शन तीन, शुतुरमुर्ग। सवाल नंबर पंद्रह है, किस जानवर के दूध से बना पनीर सबसे महंगा होता है? आपका ऑप्शन है एक, शेरनी दो, मादा हाथी तीन, बकरी चार, गधी। सही जवाब है ऑप्शन चार, गधी। आज हम आपको उस महंगे पनीर के बारे में बताते हैं जिसे प्यूल चीज के नाम से जाना जाता है। प्यूल चीज के एक किलोग्राम की कीमत एक आम आदमी के दो से तीन महीने की सैलरी से भी अधिक है। इस पनीर को गधी के दूध से बनाया जाता है। हालांकि ये सामान्य गधी नहीं बल्कि सर्बिया में पाई जाने वाली खास प्रजाति की गधी बालकन के दूध से इस पनीर को बनाया जाता है। इस खास किस्म के पनीर प्यूल चीज का उत्पादन हर देश में नहीं किया जाता है। इसका उत्पादन केवल सर्बिया के जसाविका स्पेशल नेचर रिजर्व में किया जाता है। इसे बनाने के लिए करीब साठ फीसदी बाल्कन गधी का दूध और चालीस फीसदी बकरी का दूध इस्तेमाल किया जाता है और फिर इसे प्रोसेस करके तैयार किया जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि एक किलोग्राम प्यूल चीज बनाने के लिए बाल्कन गधी के करीब 25 लीटर ताजे दूध की जरूरत पड़ती है, लेकिन अगर इन्हें संरक्षित किया जाए तो गधी के दूध को 25 से तीस हजार रुपए प्रति लीटर की कीमत में बेचा जाता है, क्योंकि इसका इस्तेमाल सौंदर्य प्रसाधनों को बनाने में भी होता है, इसलिए इस पनीर की कीमत इतनी ज्यादा होती है। कहा जाता है कि इसमें मां के दूध जैसे गुण होते हैं, साथ ही अस्थमा के रोगियों के लिए बहुत उपयोगी है। सवाल नंबर सोलह है, दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर कौन सा है? आपका ऑप्शन है एक, चीता दो, शेर तीन, हिरण चार, बाघ। सही जवाब कमेंट करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।